Hello everyone, good morning. तो ट्वेल्थ बीएस के लेक्चर में आगे चलते हैं पहले चैप्टर में। ओके, तो चैप्टर था हमारा management introduction, nature, significance and scope. और आज हम पढ़ते हैं प्राइमरी ऑब्जेक्टिव या ऑब्जेक्टिव ऑफ मैनेजमेंट। क्या पढ़ रहे हैं हम? Objective of management. तो देखो, प्रबंध के उद्देश्य, उद्देश्य वे लक्ष्य होते हैं जिनकी तरफ संस्था की सारी क्रियाओं को निर्देशित किया जाता है। Means objects are those goals for which all activities of the organisation are directed. और ये उद्देश्य, ये ऑब्जेक्ट चार प्रकार के दिए गए हैं। प्राइमरी ऑब्जेक्टिव प्राथमिक उद्देश्य, सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव सहायक उद्देश्य, पर्सनल ऑब्जेक्टिव व्यक्तिगत उद्देश्य और सोशल ऑब्जेक्टिव सामाजिक उद्देश्य। आज हम जानेंगे इन चार में से दो, प्राइमरी और सेकेंडरी। तो चलते हैं फर्स्ट प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स यानी प्राथमिक उद्देश्य। तो प्राथमिक उद्देश्य कहते किसको हैं? Primary objective means to satisfy the aspirations of the various stakeholders related to the organisation. यानी संगठन से संबंधित जितने भी रुचित उपयोगकर्ता हैं, इंटरेस्ट लेने वाले उपयोगकर्ता, उनकी सारी एस्पिरेशंस यानी इच्छाओं को पूरा करना। ओके, ये है किसी भी संस्था का प्राइमरी ऑब्जेक्टिव। अब वो कौन है और वो क्या चाहते हैं, तो आइए चलते हैं फर्स्ट मैनेजर। ये कंपनी के संदर्भ में होगा हमेशा, या किसी बड़ी संस्था या पार्टनरशिप या फर्म के संबंध में। मैनेजर क्या चाहेगा? To produce goods and services at optimum cost, यानी कि एक सही लागत पर वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन करना। क्योंकि अगर कॉस्ट बढ़ गई तो रिस्पॉन्सिबल मैनेजर ही होंगे, क्योंकि इन मैनेजर से डायरेक्ट रिलेटेड होते हैं लागत केंद्र, कॉस्ट सेंटर्स, जहां चीज बनती है। और फिर मैनेजरों को कौन अकाउंटेबल कहेगा, जवाबदेह? Share holder. इसलिए मैनेजर का यही ऑब्जेक्ट होता है कि जो भी गुड्स और सर्विस प्रोड्यूस कर रहे हैं उसकी कॉस्ट कम से कम आए। नंबर दो, कंज्यूमर्स, उपभोक्ता। To provide goods and service at reasonable price with best quality, यानी कि उपभोक्ताओं का सिर्फ यही उद्देश्य होगा कि उन्हें रीजनेबल प्राइस पर अच्छी क्वालिटी की वस्तुएं और सेवाएं उपलब्ध हो जाएं। नंबर तीन, एम्प्लॉइज एंड वर्कर्स, यानी कर्मचारी और मजदूर। अब ये क्या चाहेंगे? फेयर रेमुनरेशन, यानी उचित पारिश्रमिक, ताकि ये अपनी बेसिक नीड्स पूरा कर सकें या जो भी इनकी विलासिता, आरामदायक, लग्जरी, कंफर्टेबल नीड्स है वो पूरी हो सके आगे जाके।
नंबर चार और लास्ट, शेयर होल्डर्स यानी अंशधारी, जो ऑनर यानी स्वामी होते हैं। R O I, return on investment, जो पैसा उन्होंने विनियोजित किया है उस विनियोजित पूंजी पर प्रत्याय, return on investment means profit, यानी वो लाभ चाहेंगे हमेशा। तो ये था हमारा प्राइमरी ऑब्जेक्टिव जो कि वेरियस स्टेक होल्डर्स अपने ऑर्गेनाइजेशन से एस्पायर करते हैं। हम चलते हैं नंबर दो, सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव यानी सहायक उद्देश्य। सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव सहायक उद्देश्य किसको कहते हैं? ये वो होते हैं helps to get primary objectives, जो प्राथमिक उद्देश्यों की पूर्ति में सहायता करते हैं। ठीक है, नंबर दूसरी बात इसमें related internal work system of the organisation so that efficiency can be got in work performance, यानी कि ये किसी भी संस्था के आंतरिक कार्य प्रणाली से संबंधित होते हैं ताकि कार्य के निष्पादन में कुशलता आ सके। Number third, they are coordinated in such a way so that contribution of each resource must be maximum, और उनका समन्वय इस तरीके से किया जाता है कि प्रत्येक संसाधन का जो अंशदान है वो ज्यादा से ज्यादा हो। तो सेकेंडरी ऑब्जेक्टिव वो हैं जो प्राइमरी को अचीव करने में हेल्प करते हैं, ये इंटरनल वर्क सिस्टम से होते हैं और इनमें कोऑर्डिनेशन इस प्रकार किया जाता है कि प्रत्येक का कंट्रीब्यूशन मैक्सिमम हो। अब इसमें किया क्या जाता है, नंबर एक, generating quality in various resources, विभिन्न प्रकार के संसाधनों में गुणवत्ता पैदा करना। नंबर दो, use them in right time and right place, उन संसाधनों का सही समय और सही स्थान पर प्रयोग करना। नंबर तीन, कोऑर्डिनेशन फॉर कॉम्प्लीमेंट्री यूज, यानी कि उन संसाधनों को इस प्रकार से कोऑर्डिनेट करना, इस प्रकार से समन्वित करना कि उनका कॉम्प्लीमेंट्री यूज हो सके। तो ये था हमारा सेकेंडरी ऑब्जेक्ट जो प्राइमरी में हेल्प करता है। हम मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे।